नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar के दिग्गज नेताओं में शामिल Sharad Yadav की पहचान भले ही यह फिलहाल धूमिल होती हुई नजर आ रही है, मगर कुछ दिनों पहले ही Sharad Yadav ने अपनी पार्टी का जो गठबंधन है, जो मिलाप है, वो आरजेडी के साथ किया था दिल्ली में। ये सब बातें तो, अ, कुछ दिन पुरानी हो गई है, मगर अब Sharad Yadav की बेटी सुभाषिनी Sharad Yadav भी अब खासा राजनीति में, bihar की राजनीति में एक्टिव नजर आ रही है। हम ऐसी बातें इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपको बता दें कि CM Nitish Kumar के द्वारा जनता की समस्याओं का निवारण करने के लिए जनता दरबार लगाया जाता है। हर सोमवार को जनता दरबार में खुद सीएम नीतीश बैठते हैं और जनता की शिकायतों को सुनकर उसका निवारण तमाम विभागों से करवाते हैं। मगर Subhashini Yadav ने जनता दरबार पर सवाल उठा दिया है और सवाल सबसे बड़ा इसलिए है क्योंकि Subhashini Yadav ने Twitter के माध्यम से ट्वीट करते हुए एक युवती की कहानी लिखी है और कहा है कि जिस तरीके से युवती को सीएम के जनता दरबार में जाने के बाद भी न्याय नहीं मिला, उसके बाद उस युवती ने अपनी जान को जोखिम में डालकर जहर तक खा लिया। आखिर देखिए कि किस प्रकार दिग्गज नेता की बेटी होने के साथ-साथ bihar की सियासत में अब खासा रुचि रखने वाली Subhashini Yadav CM Nitish Kumar पर लगातार हमले कर रही हैं। सुभाषिनी Sharad Yadav लिखती हैं, यह कैसा सुशासन है, आखिर जहांपना के दरबार का क्या फ़ायदा, जहां ना तो सुनवाई है और ना ही न्याय है। यह डबल इंजन सरकार का बेहद शर्मनाक और काला अध्याय है। अमानवीयता की सारी सीमाएं लांघकर जनता की जिंदगी को जोखिम डालकर हुक्मरान सत्ता के घमंड में मदमस्त हैं, हद है। Subhashini Yadav ने patna की एक गैंग रेप पीड़िता, अ, के हवाला देते हुए यह ट्वीट किया है और कहा है कि पीड़िता सीएम नीतीश से मिलने के लिए और अपनी समस्याओं का निवारण करने के लिए जनता दरबार तक पहुंचती है और वहां पर उनकी मुलाकात सीएम नीतीश से भी होती है, मगर उनकी फरियाद पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता और इसके बाद वो एक बड़ा आत्मघाती कदम उठा लेती हैं। आपको बता दें कि लगातार CM Nitish Kumar का यह कहना होता है कि सूबे में प्रशासनिक व्यवस्था बनी रहे, जिसको देखते हुए आपराधिक घटनाओं को रोकने के लिए भी प्रशासन को खासा मुस्तैद किया जाता है, चुस्त दुरुस्त किया जाता है, मगर आखिर राजधानी patna से ऐसी खबरें आना कहां तक उचित है, कहां तक सही है। इसी का हवाला देते हुए Sharad Yadav की बेटी Subhashini Yadav ने लगातार CM Nitish Kumar पर ही तीर छोड़े हैं। आपको बता दें कि श-, Sharad Yadav की बेटी ने CM Nitish Kumar की सुशासन पर सवाल उठाया है और पूछा है कि डबल इंजन की सरकार में आखिर ये किस तरीके का काला अध्याय चल रहा है। आखिर राजधानी patna की एक युवती जो कि सीएम नीतीश के जनता दरबार में पहुंचती है और वहां पर अपनी फरियाद करती है, मगर उसके बाद भी उसकी समस्याओं का निवारण नहीं होता। क्या प्रशासनिक लेवल पर, अ, ऐसी कोई घटना हुई और साथ ही साथ क्या CM Nitish Kumar भी उस युवती को बचाने के लिए कुछ नहीं कर पाए। कुछ ऐसे ही सवाल Sharad Yadav की बेटी Subhashini Yadav ने Twitter के माध्यम से CM Nitish Kumar पर उठाए हैं और डबल इंजन सरकार पर सीधा-सीधा हमला किया है। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।